चुले अगली कपरकार उक्का लेते हैं बारिश के मौसम की दौरान गौलियर में सर्पदंश के मामले भी बढ़ रहे है शहर के एरपोर्ट स्टेशन में साप काटने से 10 साल के बच्चे की दर्दनाक मौत हो गई आपको बता दे कि एरपोर्ट स्टेशन में पदस्त आनंद 24 कैंपस की सरकारी क्वाटर में रहती थे उनका बेटा रोहन रात की समय वाश्रूम गया इस दौरान जहरीले साप ने उसको पैर में काट लिया पिल्हाल पोलस ने शव को पोस्ट माटम के लिए भेज जाज शुरू कर दी है अगया कि एरफोर्स इस्टेशन में इनके फादर्स आनंद 24 जी इनके बेटे को सरपधन से मौत होना पड़ीत हुए बाकी मौत की सही समीच्छा के लिए पीम कराया है पीम कराके और सो उसको को सुपूर्द कर दिया उसके पैरेट आनंद 24 जी को सुपूर्द करती है एयरफोर्स कर्मी है एयरफोर्स में थे जो सरकारी जो उनके रूम बने हुए है वहीं पर कोई जहरीले पीले ने काटना भी बताया है जैसा पंचान की समझ अबागी बाद में पीजो भी होगा कितनी साथ से यहार रह रहे हैं अब यह जाच की पीस है मैं भी अभी स्टेटमेंट लूँगा भी